mahua moitra एक ऐसा नाम है जो आप देखते हैं कि अपने बयानों के कारण हमेशा सुर्खियां बटोरती रहती हैं। और आपको मालूम होगा जो पश्चिम बंगाल की ममता बनर्जी हैं, मुख्यमंत्री हैं, उनका काफ़ी करीबी भी इन्हें माना जाता है। और टीएमसी से, जो टीएमसी पार्टी है ना, इसकी ये लोकसभा सदस्य भी है। तो आज हम लोग इनके बारे में एक सामान्य चर्चा करेंगे। और अभी इनका एक विवादित बयान है, वो क्या विवादित बयान है और इससे पहले और भी जो विवादित बयान इनके रहे हैं उन पर भी हम लोग बात करेंगे। और आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने इनकी पिक्चर देख भी रहे होंगे और लोकसभा में भी आप लोगों ने इन्हें देखा होगा, सुना भी होगा। और आप देखिए ममता बनर्जी की काफ़ी करीबी माना जाता है। पहले ये कांग्रेस में हुआ करती थी और ये कांग्रेस वही पार्टी है जिसकी स्थापना 28 दिसंबर 1885 में हुई थी। उसके बाद आप देखिए कि ये तृणमूल कांग्रेस को ज्वाइन कर लेती हैं और तृणमूल कांग्रेस की स्थापना ममता बनर्जी ने उन्नीस सौ सत्तावन में की थी। और आपको बता दूं, पहले ममता बनर्जी भी कांग्रेस में हुआ करती थी, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और इनका संबंध पश्चिम बंगाल से है। कहाँ से है? पश्चिम बंगाल से इनका संबंध है। तो आप लोग पश्चिम बंगाल को देख लीजिए, इसकी राजधानी कोलकाता है। आप देखेंगे उड़ीसा से सीमा लगती है, झारखंड, बिहार, सिक्किम, असम, पांच राज्यों से सीमा लगती है इसकी। और आप देखेंगे कि पश्चिम बंगाल की तीन देशों से सीमा लगती है, जिसमें नेपाल शामिल है, भूटान शामिल है और आपका बांग्लादेश शामिल है। और आप देखेंगे यहाँ विधानसभा में आपको दो सौ चौरानवे सीटें पश्चिम बंगाल में देखने को मिलेंगी, लोकसभा में बयालीस सीटें हैं, राज्यसभा में सोलह सीटें आपको देखने को मिलेंगी। अगर हम लोग mahua moitra का पूरा नाम mahua moitra ही लिखती हैं और इनका उपनाम है पुतलू, ठीक है। आप देखेंगे कि इनका जन्म 5 मई 1974 को होता है। कहाँ? कोलकाता, पश्चिम बंगाल में इनका जन्म होता है। इनके पिता दीपेंद्र लाल मोइत्रा और मंजू, माता का नाम मंजू मोइत्रा। इनके पति की बात करें तो इन्हें, इन्होंने एक विदेशी से शादी की थी जिसका नाम लार्स ब्रॉसन और ये स्कैंडिनेवियाई थे। इनसे तलाक हो गया है इनका, क्या हो गया? तलाक हो गया है। फिर आप देखेंगे अगर हम लोग इनकी शिक्षा की बात करें महुआ की, तो आप देखेंगे कि उन्होंने अपनी स्कूली शिक्षा कोलकाता से ही पूरी की थी। उसके बाद उन्होंने बीए तक की पढ़ाई मैसाचुसेट्स संयुक्त राज्य अमेरिका के माउंट होलो कॉलेज से पूरी की। कहाँ से? माउंट होलो से। फिर आप देखेंगे, क्या देखेंगे, आप देखेंगे कि ये स्नातक किए हुए हैं, यानी कि आप लोग टेंथ करते हैं, ट्वेल्थ करते हैं, उसके बाद आपने देखा होगा कि आप लोग एक डिग्री ले लेते हैं, तो इन्होंने भी डिग्री ली हुई है। और व्यवसाय की बात करें तो आपको बता दूं ये पहले बैंकर भी रह चुकी हैं, बैंकों में भी काम कर चुकी हैं, लेकिन अभी वर्तमान में ये राजनेता हैं। क्या है? राजनेता हैं। और पहले भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से जुड़ गई थी 2008 से 2010 तक जुड़ी रही। उसके बाद 2010 में इन्होंने टीएमसी का दामन थाम लिया था और वर्तमान में भी ये टीएमसी में हैं। और महु-, mahua moitra ने अमेरिका के मैसाचुसेट्स में माउंट हॉल हॉलियोक कॉलेज से गणित और अर्थशास्त्र में ग्रेजुएशन किया हुआ है, डिग्री की हुई है। और पढ़ाई के बाद जेपी मॉर्गन के साथ ये जुड़ गई थी और बतौर इन्वेस्टमेंट बैंकर काम करने लगी थी। और वह बतौर बैंकर कई बड़े बैंकों के साथ भी जुड़ी रही हैं, ऊंचे पदों पर भी इन्होंने काम किया है। फिर आप देखेंगे 2008 में ये राजनीति में कदम रखती हैं और कांग्रेस की सदस्य बन जाती हैं। 2010 में इन्होंने अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस पार्टी को ज्वाइन कर लेती हैं, कांग्रेस को छोड़कर। और फिर आप देखेंगे इन्होंने करीमपुर निर्वाचन क्षेत्र से 2016 में पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव लड़ा और इसे जीता भी। और आप सभी जानते हैं कि अगर आपको विधानसभा का चुनाव लड़ना होता है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए, अधिकतम एज की कोई सीमा नहीं रखी गई आयु की। और आप देखिए कि इनका चुनाव विधायकों का डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र भी 18 साल हो चुकी होगी तो आप लोग भी वोट डालने जाते होंगे और वोटर सूची में आपका नाम भी जुड़ चुका होगा। वह टीएमसी की प्रवक्ता और महासचिव भी रह चुकी हैं। और फिर आप देखेंगे कि 2019 में जो पश्चिम बंगाल में कृष्णा नगर निर्वाचन क्षेत्र है ना, यहाँ से इन्होंने लोकसभा का चुनाव लड़ा और आप देखेंगे कि ये चुनाव इन्होंने जीता भी। और लोकसभा सदस्य अगर आपको बनना है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल रखी गई है और अधिकतर की कोई सीमा नहीं रखी गई है। और इसका चुनाव भी डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है। तो 2016 में ये विधायक बनती हैं और 2019 में ये लोकसभा सदस्य बनती हैं। अब इनसे जुड़े हुए कुछ विवाद हैं, इन्हें जरूर देख ही लीजिए। और देखिए विवादों का जुड़ना स्वाभाविक सी बात रहती है। कुछ इनके चाहने वाले होंगे, पसंद करने वाले होंगे, कुछ आलोचक होंगे, ना चाहने वाले होंगे, तो उनके लिए ये विवाद हो सकता है कि खराब लगे, ठीक है। तो 10 जनवरी 2017 को राष्ट्रीय टेलीविजन बहस के दौरान भारतीय जनता पार्टी के सांसद और केंद्रीय मंत्री बाबुल सुप्रियो के खिलाफ कथित तौर पर अपमानजनक बात करने पर mahua moitra के खिलाफ पुलिस चौकी में शिकायत दर्ज हुई थी। और कुछ, कुछ दिनों बाद बाबुल सुप्रियो ने mahua moitra, तृणमूल कांग्रेस सांसद सौगत राय और तापस पॉल को कथित रूप से रोज वैली पॉन्जी फार्म घोटाले में शामिल होने का आरोप लगाया था। और अब तो आप लोग जानते होंगे कि जो बाबुल सुप्रियो हैं ये बीजेपी को छोड़कर टीएमसी में आ गए हैं, ममता बनर्जी की पार्टी से जुड़ चुके हैं।
mahua moitra पर सिलचर हवाई अड्डे पर असम पुलिस की एक महिला कांस्टेबल पर हाथापाई करने का भी आरोप लगा था और यह घटना उस समय की थी जब अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस पार्टी का आठ सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल सिलचर एनआरसी मुद्दे पर चर्चा करने के लिए असम भेजा गया था। तो उस समय भी आप देखिए काफी सुर्खियों में रही थी। एक बार तो mahua moitra पर साहित्यिक चोरी करने का भी आरोप लग चुका है और पश्चिम बंगाल इकाई ने mahua moitra पर आरोप लगाया था कि विधानसभा उपचुनाव उपचुनाव प्रचार के दौरान उन्होंने थाना प्रभारी सुमत सुमित कुमार घोष के साथ मिलकर आचार संहिता का उल्लंघन किया था। चुनाव के समय अरे आप लोग आचार संहिता देखते हैं ना, उसी की बात हो रही है। और अभी जो वर्तमान में एक विवाद बना हुआ है, ये आप देखिए कि मणि मेखलई की एक एक डॉक्यूमेंट्री है काली, और इसी के पोस्टर को लेकर आप देखिए विवाद हो रहा है। और इस पोस्टर के आउट होने के बाद देश भर के लोगों लोग लीना मणि मेकलई की आलोचना करने लगे हैं। इसमें आप देखिए कि काली माता को सिगरेट पीते हुए दिखाया जा रहा है। और इसी बीच इस विवादित पोस्टर को लेकर उन्होंने कहा है कि वह माँ काली को मांस खाने और शराब पीने वाली देवी के रूप में भी देखती हैं। और एक मूवी पोस्टर पर उठे विवाद पर प्रतिक्रिया देते हुए टीएमसी सांसद ने यह बात कही कि महुआ ने आगे कहा, काली के कई रूप हैं और इस पोस्टर को लेकर कोई दिक्कत नहीं है इन्हें mahua moitra को। और कई जगह आप देखेंगे कि देवताओं को तो शराब तक चढ़ाई जाती है। अगर आप भूटान और सिक्किम चले जाएं तो वहाँ सुबह पूजा में भगवान को शराब चढ़ाई जाती है, लेकिन चीज चीज आप उत्तर प्रदेश में यही चीज कर दें तो किसी को प्रसाद में दे दें तो उसकी भावनाएं आहत हो जा सकती हैं। और आप देखेंगे कि ये कह रही हैं कि इनकी नज़र में देवी काली एक मांस खाने वाली और शराब पीने वाली देवी के रूप में है। और इनके अनुसार अगर हर किसी को अपनी तरह से देवी देवताओं को देखने और पूजा करने का अधिकार है। और मोइत्रा ने पूर्व बीजेपी प्रवक्ता नुपुर शर्मा के संदर्भ में भी बोला है। आप सभी जानते हैं कि देखिए नुपुर शर्मा भारतीय जनता पार्टी की पूर्व प्रवक्ता हैं और इन्होंने पैगंबर मोहम्मद पर टिप्पणी की हुई थी। उसके बाद आप देखिए देश भर में हिंसा हुई और आप देखिए घटनाएं हुई, आलोचना भी हुई। और उन्होंने उन्होंने कहा है mahua moitra ने कि वह आलोचना करने के पक्षधर हैं, हालांकि आलोचना करने और हिंसा उकसाने के में अंतर है। तो यही कहानी है mahua moitra की। आप लोग क्या सोचते हैं इनके बयानों पर? आप लोग आज़ादी के साथ लिख सकते हैं, बता सकते हैं, ठीक है। और मुझे लगता है कि आप देखिए इस तरह की मूवियाँ अगर बनती हैं तो उन्हें मूवियों को स्वीकृति कौन देता है? अगर इस तरह की आपत्तिजनक कोई उसमें सामग्री है तो मुझे लगता है कि स्वीकृति मिलने से पहले, या आप देखिए कोई तो उसका लिखा पढ़ा होता होगा ना, उस पर आप देखिए स्वीकृति मिलने से पहले उसे हटवा देना चाहिए। आप देखते हैं कि इस तरह कई कई मूवियों पर बवाल मच जाता है, किसी की धार्मिक भावनाएं आहत हो जाती हैं, तो उससे पहले ही अगर इस तरह के विवादित अगर कोई सीन है तो उसे हटा दीजिए। और फिर आप देखिए धार्मिक भावनाएं भटकती भड़कती रहती हैं। चलिए और किसी के बारे में बात करनी हो तो उसका आप लोग नाम बता सकते हैं नीचे, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है।